हेलो एवरीवन, तो फ्रेंड्स एक कमेंट आया था मुझे कि जैसे घेर वाली कुर्ती होती है और पहन पहन के बोर हो जाते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वो लोग उनको फिर स्ट्रेट करना चाहते हैं, मतलब सीधा करना चाहते हैं। तो ये देखिए आज ये मेरे पास घेर वाली कुर्ती है, इसको मैं बिल्कुल स्ट्रेट करूँगी सीधा, और इसके चाक भी ओपन रखेंगे हम। तो ये देखिए इस तरीके की ये कुर्ती है। इसको हमने क्या करना है, बिल्कुल साइड की जो सिलाई होती है ना उससे मिला के अच्छे से रख लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इसको फोर फोल्ड में करके बिछा दिया है साइड की सिलाई मिलाते हुए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले तो मैं इसकी लेंथ जो है मुझे ज़्यादा है तो मैं इसकी लेंथ कम कर लेती हूँ। नीचे से तकरीबन चार इंच मैं इसकी लेंथ कम कर लूँगी, इसको सीधा कर लूँगी बिल्कुल। तो ये देखिए ये तो हमारा कट हो जाएगा, लेंथ कम हो जाएगी इसकी। अच्छा, अब फिर उसके बाद आपको क्या नापना है, जो हमारी हिप होती है ना वहीं से घेर शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर शोल्डर पे Inch tape को रखना है और जो हमारा हिप होता है मतलब जहाँ पे हमारा चाक खुलता है वो कई लोग 21, कई लोग 22 लेते हैं अपने हिसाब से जितना उनको पहनना होता है ओपन चाक। तो यहाँ पे मैं निशान लगा रही हूँ 21 इंच पे। ये देखिए इस तरीके से मैंने 21 इंच पे ये निशान लगा दिया। अब हिप का आपका मेज़रमेंट क्या है, राउंड में आपको हिप का मेज़रमेंट लेना है। तो यहाँ पे हमारा जो हिप का मेज़रमेंट है वो है 48। 48 का आपको चौथा करना है तो 12 इंच होगा। तो यहाँ पे इस तरीके से Inch tape रखना है और 12 इंच पर हम एक निशान लगा लेंगे। तो ये 12 इंच पे निशान हो गया। और जो हमारा फोल्डिंग होगा चाक के लिए उसके लिए भी एक इंच ये निशान लगा लिया मैंने, तो ये दो निशान हो गए। अब नीचे जाएंगे हम और यहाँ पे भी इसी तरीके से हम, क्योंकि straight kurti बनानी है तो यहाँ पे भी इसी तरीके से 12 इंच पे एक निशान लगाऊंगी और फोल्डिंग का एक इंच ये लूँगी। इन इनको हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे। इस तरीके से मैं ये रखूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने निशान लगा लिए हैं। अब इसकी कटिंग कर लेंगे इस वाले निशान पे। ऊपर से तो बिल्कुल ठीक है, हमें सिर्फ हमने घेरा कम करना है, स्ट्रेट करनी है। तो ये यहाँ से लेके इस तरीके से कट हो जाएगी और ये वाला भी मैं कट कर लूँगी। चलिए कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से कट हो गया है। अब मैं इसको उल्टा कर लूँगी।
तो ये मैंने उल्टा कर लिया है। यहाँ पे एक इंच हम पीछे जाएंगे, ये हमारा कट है, यहाँ से एक इंच इधर जो ये वाली सिलाई है हमारी कमर की, यहाँ पे शेप करके आपको इस तरीके से लाना है और स्टिच कर लेना है। दोनों साइडों से इसी तरीके से करना है। तो चलिए इसकी स्टिचिंग यहाँ तक कर लेते हैं, शेप दे के अच्छे से, और हम इसके चाक भी बना लेते हैं। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से निशान बना लिया, ये हमारी कमर की सिलाई है और यहाँ पे हिप तक यहाँ से हमने सिलाई कर लेनी है। तो चाक बनाने के लिए एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि आपको खींचना नहीं है कपड़े को, बिल्कुल आराम से रखना है। ये देखिए यहाँ से हम चाक बनाएंगे, एक बार फोल्ड किया, फिर ये दूसरी बार फोल्ड किया, खींचना नहीं है बस इसको। तो फ्रेंड्स एक चाक हमारी बन चुकी है, दूसरी चाक भी इसी तरीके से बना लेंगे और नीचे से भी सिंपल फोल्ड कर लेंगे। चलिए फिर मैं इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने चाक भी बना लिए हैं। चाक पे बस अच्छे से प्रेस कर लें और ये देखिए हमारी जो घेरे वाली कुर्ती थी वो स्ट्रेट हो चुकी है। तो इस तरीके से जो है आप कुर्ती को स्ट्रेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.